सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है और उसके अंदर आप प्ले स्टोर में किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करते हैं, जब आप किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने का ट्राई करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से एरर आ जाता है, your device is not compatible with this version. अगर आपके सामने कुछ इस तरह से ये एरर आ रहा है, आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं कर पा रहे हैं, तो ऐसे में आपको क्या करना है उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए आज की वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूं। तो इसके लिए आपको वीडियो को एंड तक देखना होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है और वीडियो से कुछ हेल्प मिलती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि अगर उनको ये प्रॉब्लम आ रही है तो उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए सबसे पहला काम क्या करना है, प्ले स्टोर के अंदर आना है। देन उसके बाद अपनी प्रोफाइल पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर सेटिंग में आपको आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे की तरफ अबाउट देखने को मिल रहा है, अबाउट पर क्लिक करिए। देन उसके बाद सबसे नीचे आपको देखने को मिलेगा प्ले स्टोर वर्जन। यहाँ पर लिखा हुआ है अपडेट प्ले स्टोर। तो सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर को करना होगा अपडेट। अपडेट प्ले स्टोर पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा Google Play Store is up to date. अगर आपका प्ले स्टोर अपडेट होगा, अप टू डेट होगा तो ये लिखा मिलेगा, अगर अप टू डेट नहीं होगा तो अपडेट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सबसे पहले आपको काम कर लेना है, प्ले स्टोर को अपडेट कर लेना है। देन उसके बाद आपको मोबाइल की सेटिंग में आना है, यहाँ पर अबाउट फ़ोन में आना है और अपने जो अब फ़ोन का वर्जन है उसको यहाँ से अपडेट कर लेना है। चेक फॉर अपडेट पर क्लिक करिएगा, यहाँ पर आपको दिखा देगा अगर आपका फ़ोन अपडेट मांग रहा है, न्यू अपडेट आया है आपके मोबाइल के वर्जन का, तो उसको अपडेट कर लें। जैसे ही आप अपडेट कर लेंगे तो वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ये दो काम आपको ज़रूर से कर लेने होंगे। उसके बाद तीसरा काम आपको क्या करना है, सेटिंग में आना है, स्क्रॉल करना है नीचे की तरफ, ऐप्स पर क्लिक कर लेना है। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स पर आना है। देन सर्च बार में आपको प्ले स्टोर को सर्च करना है। प्ले स्टोर, प्ले स्टोर आ चुका है, ओपन करिए। ओपन करने के बाद स्टोरेज ऊपर आपको देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करिए। यहाँ से इसका क्लियर कैच, देन उसके बाद क्लियर ऑल डेटा कर दीजिए। ये काम आपको प्ले स्टोर के अंदर करना होगा। देन उसके बाद यहाँ से आपको बैक आना होगा। आप अपने प्ले स्टोर पर आकर आप किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके देखिएगा, आपको जो एरर है वो चला जाएगा, फिर से आपको देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है तो आपको उस एप्लीकेशन को, जो एप्लीकेशन आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करने का ट्राई कर रहे थे, उस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं करना है। आपको किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है।
ब्राउज़र में ओपन करने के बाद यहाँ से आप जो है third party application, third I mean अपना जो है किसी ब्राउज़र से उस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं प्ले स्टोर से ना करके। तो आप इजीली जो है इसको इंस्टॉल कर पाएंगे, आपको प्ले स्टोर का यूज़ नहीं करना होगा। सो गाइज, क्योंकि प्ले स्टोर के अंदर ही आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है, तो आप जो है किसी ब्राउज़र से जाकर किसी थर्ड पार्टी वेबसाइट के जाकर जो है इंस्टॉल कर लीजिएगा, तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सो गाइज, बस आज की वीडियो आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.